में हिमाचल की 4 सीटों पर कल मतदान होना है। इसके साथ ही हिमाचल विधानसभा उपचुनाव में 6 सीटों पर भी वोटिंग होगी। इस चरण की बात करें तो इस चरण में कुल 56,38,422 मतदाता हिस्सा लेंगे। इसमें पुरुष मतदाताओं की संख्या 28,79,000 और महिला मतदाताओं की संख्या 27,59,000 है। 1,38,918 मतदाता पहली बार वोट करने वाले हैं। हिमाचल में शांतिपूर्ण और सफल मतदान के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और पोलिंग पार्टियों को मतदान केंद्र पर भेजा है। कुल 7,990 पोलिंग स्टेशन तैयार। 231 मतदान केंद्र ऐसे हैं जहां 1,200 से ज्यादा वोटर हैं। हर पोलिंग बूथ पर औसतन 699 वोटर वोट डालेंगे। लाहौल स्पीति का बूथ नंबर 72 टाशीगंग देश का सबसे ऊंचा पोलिंग बूथ है। 150 पिंक बूथ और 29 बूथों पर सिर्फ दिव्यांग कर्मचारी नियुक्त किए गए हैं। 54 मतदान केंद्र ऐसे हैं जहां सिर्फ युवा मतदान कर्मी तैनात किए गए हैं। प्रदेश भर में 50,000 से ज्यादा पोलिंग कर्मी तैनात किए गए हैं। हिमाचल में लोकसभा और विधानसभा उपचुनाव में कई मतदान केंद्र ऐसे रहे जहां मतदान कर्मियों को हेलीकॉप्टर से भेजना पड़ा। वहीं कई दुर्गम पोलिंग बूथ पर पहुंचने के लिए मतदान कर्मियों को 15 किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ा। चंबा के अहलामी मतदान केंद्र पर पहुंचने के लिए मतदान कर्मी नदी नाले पार करके करीब 15 किलोमीटर का पैदल सफर करके पहुंचे। Bureau report, News18 JKLH.
तो वहीं देवभूमि हिमाचल में शनिवार को लोकसभा की 4 और विधानसभा उपचुनाव में 6 सीटों की वोटिंग होनी है, जिसमें कई दिग्गजों की प्रतिष्ठा दांव पर है। वहीं कई सीट पर प्रत्याशियों के चलते मुकाबला दिलचस्प हो गया है, जिस पर पूरे देश की नजर है। देखिए रिपोर्ट।
लोकसभा की 4 सीट पर मतदान कल। विधानसभा उपचुनाव में 6 सीटों के लिए वोटिंग। कई दिग्गजों की प्रतिष्ठा दांव पर। मंडी लोकसभा सीट पर किंग बनाम क्वीन, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस में जोरदार टक्कर।
Himachal Pradesh की जिन 4 लोकसभा सीट पर मतदान होना है उनमें हमीरपुर, मंडी, शिमला और कांगड़ा शामिल हैं। इसके अलावा हिमाचल विधानसभा उपचुनाव में सीटों पर भी वोटिंग होनी है। इसमें कुटलैहड़, सुजानपुर, गगरेट, लाहौल स्पीति, धर्मशाला और बड़सर शामिल हैं। लोकसभा की 4 सीटों पर बीजेपी और कांग्रेस प्रत्याशियों के बीच कांटे की टक्कर मानी जा रही है। एक ओर जहां मुकाबला मंडी सीट से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत और कांग्रेस प्रत्याशी विक्रमादित्य सिंह के बीच है, तो हमीरपुर सीट पर बीजेपी प्रत्याशी अनुराग ठाकुर बनाम सतपाल रायजादा कांग्रेस प्रत्याशी के बीच में है। वहीं शिमला सीट पर बीजेपी प्रत्याशी सुरेश कश्यप बनाम कांग्रेस प्रत्याशी विनोद सुल्तानपुरी के बीच है। कांगड़ा सीट से बीजेपी प्रत्याशी डॉक्टर राजीव भारद्वाज बनाम कांग्रेस प्रत्याशी आनंद शर्मा के बीच है। विधानसभा उपचुनाव की 6 सीटों पर भी कांग्रेस और बीजेपी का रोमांचक मुकाबला है। यहां सुजानपुर सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी कैप्टन रंजीत सिंह राणा बनाम बीजेपी प्रत्याशी राजेंद्र राणा है। वहीं गगरेट सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी राकेश कालिया बनाम बीजेपी प्रत्याशी चैतन्य शर्मा है। कुटलैहड़ सीट की बात करें तो कांग्रेस प्रत्याशी विवेक शर्मा बनाम बीजेपी प्रत्याशी देवेंद्र कुमार है। धर्मशाला विधानसभा सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी देवेंद्र सिंह जग्गी बनाम बीजेपी प्रत्याशी सुधीर शर्मा है। लाहौल स्पीति की बात करें तो कांग्रेस प्रत्याशी अनुराधा राणा और बीजेपी प्रत्याशी रवि ठाकुर के बीच मुकाबला है, जबकि बड़सर सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी सुभाष चंद बनाम बीजेपी प्रत्याशी इंद्रदत्त लखनपाल के बीच जोरदार टक्कर देखने को मिलेगी। हिमाचल समेत देश भर में लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून को आएंगे। वहीं विधानसभा उपचुनाव के नतीजे भी 4 जून को ही आने वाले हैं। Bureau report, News18 JKLH.
तो वहीं हिमाचल में शनिवार को होने वाले मतदान के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। जिन जिन सीटों पर चुनाव होना है, पिछले चुनाव में उनके नतीजे क्या थे, आपको बताते हैं इस रिपोर्ट के जरिए।
Himachal में लोकसभा की 4 सीट और विधानसभा उपचुनाव में 6 सीटों के लिए मतदान होना है। पिछले लोकसभा चुनाव 2019 की बात करें तो यहां 2019 के नतीजे, बीजेपी ने 4 में से 3 सीटों पर किया कब्जा। हमीरपुर से अनुराग ठाकुर जीते, कांगड़ा से किशन कपूर जीते, शिमला से सुरेश कश्यप जीते, मंडी सीट से कांग्रेस की प्रतिभा सिंह सांसद बनी। वहीं हिमाचल विधानसभा उपचुनाव में 6 सीटों पर मतदान हो रहा है। इससे पहले इन सीटों पर धर्मशाला से सुधीर शर्मा जीते, गगरेट से चैतन्य शर्मा जीते, बड़सर से इंद्रदत्त लखनपाल जीते, सुजानपुर से राजेंद्र राणा जीते, कुटलैहड़ से देवेंद्र भुट्टो और लाहौल स्पीति से रवि ठाकुर जीते। हिमाचल विधानसभा में कुल 68 सीटें हैं। किसी भी पार्टी को बहुमत हासिल करने के लिए 35 सीटें चाहिए होती हैं। 2022 में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को 39 सीटें मिली थी, लेकिन राज्यसभा चुनाव के दौरान विधायकों के बागी होने के बाद यहां का सियासी समीकरण भी बदल गया है और बीजेपी तीसरी बार मोदी सरकार के दावे के साथ प्रदेश में भी सरकार बदलने का दावा कर रही है। Bureau report, News18 JKLH.